नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, अपनी पिछली वीडियो में हमने आपको दिल्ली सरकार के sarkarischool में दाखिले के लिए डेट बताई थी, जिसमें तीन अप्रैल से दाखिले शुरू हो चुके हैं कक्षा छः, सात, आठ और कक्षा नौ के लिए। और ऑनलाइन फॉर्म हमें किस प्रकार से अप्लाई करना है अपनी इस वीडियो में मैं आगे बताने जा रहा हूँ। आगे बढ़ने से पहले आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें ताकि ऐसी सभी आवश्यक अपडेट आपको समय से मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो। सबसे पहले हमें आप करना क्या है, अपने फ़ोन के क्रोम ब्राउज़र में जाना है और वहाँ पे हमें टाइप करना है E D U D E L dot N I C dot in और ये आपके सामने एक पेज ओपन हो जाएगा, वेब पेज। यहाँ पे स्किप टू डिपार्टमेंट वेबसाइट पे क्लिक करेंगे हम और ये आपका होम पेज आ जाएगा दिल्ली गवर्नमेंट के Education Department का। और इसमें देखिए आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस आ रहे होंगे पेज पे, जैसा कि आप सभी देख रहे होंगे, student, S C R T admission, S C R T, Samagra Shiksha, UDISE. तो आपको लेफ्ट हैंड साइड में देखिए कॉर्नर में आपको दिख रहा होगा गवर्नमेंट School admission, ये देखिए कॉर्नर में दिख रहा होगा आपको। इस पर हमें क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन होगा। इस पर देखेंगे आप government school admission for session 2023-24, यानी अभी जो एक अप्रैल से सेशन होता है वो 2023 और 24 का सत्र है। तो इसमें आप कक्षा छः से लेकर नौ तक के एडमिशन के लिए बताया गया है, कक्षा सिक्स टू नाइन्थ के लिए है। देख सकते हैं आप इसमें हमारी जो गाइडलाइंस फॉर पेरेंट्स है, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म है, reprint of online registration form, registration form. तो हमने गाइडलाइंस आपको सारी बता दी गई थी, क्या एज ग्रुप होनी चाहिए एडमिशन के लिए, क्या डेट्स हैं, कब इसका ड्रॉ का Result आएगा, इसका सेकंड साइकिल कब शुरू होगा, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए। अगर आपने हमारी वो वीडियो नहीं दी देखी है अभी तक तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया है, आप पहले वो वीडियो देख लें जिसमें सभी बातें डिटेल में बताई गई हैं। इस वीडियो में हम आपको फॉर्म अप्लाई करना बता रहे हैं, किस प्रकार से हमें फॉर्म अप्लाई करना है। तो हमें सबसे पहले ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म पर क्लिक करना है, पेज ओपन हो जाएगा। इसको थोड़ा जूम करके देखते हैं हम। देखिए क्या क्या दिया इसमें रेड में, जो कुछ इंस्ट्रक्शन दी उसको पढ़ते हैं हम। जो स्टार वाले रेड रेड स्टार हैं उसको फिल करना ज़रूरी है, पहले बताया गया है। अगर आप फिल नहीं करेंगे तो फॉर्म आपका सबमिट नहीं होगा। ये बहुत ही ईजी फॉर्म होगा, आप घर बैठे भी भर सकते हैं।
तो in case of any information submitted is found incorrect at the time of physical verification of documents the child will not be eligible for admission. हाँ जी, जो डॉक्यूमेंट्स आपको बताए गए हैं उसका ज़रूर ध्यान रखें, डॉक्यूमेंट्स आप ज़रूर ध्यान रखें, एज प्रूफ के लिए, रेसिडेंस प्रूफ के लिए इस बात का ध्यान रखें। जो आपने डॉक्यूमेंट्स दिए हैं वही डॉक्यूमेंट्स आपको at the time of admission लेके जाना है जो स्कूल आपको अलॉट होगा उसमें। फिर है जो दस्तावेज सत्यापन के दौरान दी गई जानकारी सही नहीं पाई गई तो बच्चे का प्रवेश दाखिले के योग्य नहीं होगा। नेक्स्ट पॉइंट है application must provide a correct and a valid mobile number. हमें जो मोबाइल नंबर भी करेक्ट देना है, क्योंकि जो भी आपकी इंफॉर्मेशन होगी वो आपके फ़ोन पे ही आएगी। जब आप फॉर्म अप्लाई करेंगे तो उस पर रजिस्ट्रेशन नंबर और जो आप अप्लाई करेंगे उसकी डिटेल भी आपको मैसेज के थ्रू मिल जाएगी। तो मोबाइल नंबर बिल्कुल सही भरें। और है ऑनलाइन आवेदन पत्र जमा करने से वांछित निकटतम विद्यालय में प्रवेश की गारंटी नहीं है। आवेदक को विद्यालय का आवंटन किसी विद्यालय में उपलब्ध सीट के अनुसार किया जाएगा। मतलब आप ये ज़रूरी नहीं कि आप जिस स्कूल में अप्लाई कर रहे हैं अपने एरिया के उसमें ही आपका दाखिला हो जाए। आपसे ऑप्शंस मांगे जाएंगे दो तीन, उन तीनों में से किसी में भी आ सकता है नंबर। तो ऐसा नहीं है कि जिसमें आपने भरा है वही स्कूल मिलेगा। अगर उस स्कूल में सीट अवेलेबल्स होती हैं तो आपका उसमें भी हो जाएगा, नहीं तो दूसरे विद्यालय में हो जाएगा। फिर है सभी अभ्यर्थी पंजीकरण फॉर्म भरने से पहले निर्देशों को अवश्य पढ़ लें। जैसे कि मैंने आपको अभी बताया है वीडियो की शुरुआत में कि अगर आपने हमने हमारी पहली वाली वीडियो नहीं देखी जिसमें हमने आपको डिटेल में बताया है कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, क्या प्रोसेस होगा इसका, एज क्राइटेरिया क्या होगा, तो आप पहले वो देख लें तभी फॉर्म अप्लाई करें, वरना हो सकता है कि आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाए। तो चलिए हम फॉर्म भरने का प्रोसेस शुरू करते हैं। इसमें देखिए कक्षा चुननी सबसे पहले, तो जैसे मान लीजिए आप सिक्स क्लास में एडमिशन करा रहे हैं तो सिक्स करिए। इसके बाद एप्लीकेंट नेम, यानी यहाँ पे बच्चे का नाम आएगा, जो भी नाम है वो डालिए। जैसे हम डालते हैं दीपक, मिडल नेम और लास्ट नेम है तो शर्मा डाल देते हैं। अगर मान लीजिए किसी का सर नेम भी है दीपक शर्मा, जो भी नाम है। इसके बाद है फादर्स नेम, यहाँ पे फादर का नाम डाल दीजिए, जैसे सूरज पाल या कुछ भी जो नाम हो डाल सकते हैं आप। मदर्स नेम डाल देते हैं गीता। फिल किया हमने। डेट ऑफ बर्थ, हाँ जी यार डेट ऑफ बर्थ का ध्यान रखिए, जो एज ग्रुप आपको बताया गया है उसी के अकॉर्डिंग होनी चाहिए। तो सिक्स क्लास में जो एज ग्रुप होनी चाहिए आपको पता है क्या होनी, तो ये एज ग्रुप आप देख सकते हैं class6 के लिए क्या एज ग्रुप होनी चाहिए। Completed the age of ten years but less than twelve, यानी दस साल से ज़्यादा और बारह साल से कम होनी चाहिए। और 7th का भी देखिए आप एज ग्रुप भी देख सकते हैं ध्यान से, 8th और 9th का। तो क्योंकि इसमें हम class6 की बात कर रहे हैं तो दस साल से एज ज़्यादा होनी चाहिए। तो एज देखते हैं हम चौबीस दो 2013। तो इस हिसाब से देखिए, अगर बच्चे का जन्म है ये 24 फरवरी 2013, तो 2023 को कितने 10 साल इसके पूरे हो चुके हैं 31 मार्च से पहले, तो ये सिक्स क्लास के लिए एलिजिबल है। यहाँ पे एक गार्जियन का नेम है, अगर बच्चा किसी और के साथ रहता है, अपने दादा दादी, चाचा चाची, मामा मामी के साथ, तो अगर वो गार्जियनशिप ले रखी है उन्होंने तो वो अपना नाम डाल सकते हैं यहाँ पे। यहाँ जेंडर आएगा मेल। कैटेगरी का ध्यान रखना है कि आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, S C, O B C, general, ठीक है। ये है दिव्यांगजन, अगर बच्चा डिफरेंटली एबल्ड है तो उसके लिए आप भर सकते हैं, नहीं है तो नॉट एप्लीकेबल लिख दीजिए। Is parents working in director of education, अगर जो ये पेरेंट्स हैं इसमें से कोई दिल्ली गवर्नमेंट के sarkarischool में काम करता है या शिक्षा विभाग में कार्य करता है तो आपको येस या नो भरना है। यहाँ पे नो भर देते हैं हम। रेसिडेंशियल एड्रेस, यहाँ पे हमें ध्यान रखना है कि एड्रेस आप बिल्कुल सही भरें जो आपके डॉक्यूमेंट्स में हो, जो आपको मैंने डॉक्यूमेंट्स बताए हैं वही और डॉक्यूमेंट्स में जो आपके एड्रेस हो वही भरें। अगर एड्रेस मिसमैच होगा तो आपका फिर फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा, तो इस बात का जो ध्यान रखें, यहाँ पे एड्रेस जो भी आपका भरें, ठीक है। असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी, जिस विधानसभा क्षेत्र में आप रहते हो, जो इलाका हो आपका, वो भर सकते हैं आप। शालीमार बाग, कुछ भी जो आपका एरिया है भर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपका पिन कोड आ जाएगा, सिटी आ जाएगा, दिल्ली, न्यू दिल्ली, स्टेट दिल्ली। यहाँ पे पिन कोड भरें अपने एरिया का जो भी है आपका पिन कोड है वो भरें। लैंडलाइन नंबर अगर है तो भरें, नहीं तो मोबाइल नंबर, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर बिल्कुल करेक्ट होना चाहिए, क्योंकि उस पर मैसेज आता है कोई आपका मोबाइल नंबर या ना बंद हो या किसी और का ना भरे, जो आपके पास अवेलेबल हो भरे। अल्टरनेट नंबर हो तो वो भी डाल सकते हैं आप यहाँ पे। Is your brother sister studying in Delhi any government school, अगर बच, जो बच्चा फॉर्म भर रहा है उसके भाई या बहन दिल्ली सरकार के किसी अन्य स्कूल में पढ़ते हैं तो उसके बारे में आपको डिटेल देनी है, येस या नो। अगर पढ़ते हैं तो येस, नहीं तो नो। अगर पढ़ते हैं तो उसकी स्टूडेंट आईडी यहाँ पे लिखनी होगी आपके भाई बहन की, और स्कूल का नाम और आईडी सेलेक्ट करना होगा। नहीं पढ़ते तो नो कर दीजिए, कोई ज़रूरत नहीं भरने की। यहाँ पे है Aadhaar number of the applicant, यहाँ बच्चे का आधार नंबर आएगा, इस बात का ध्यान रखें। आधार नंबर नहीं है तो इनरोलमेंट नंबर होगा, वो भर सकते हैं आप। बैंक अकाउंट नंबर, अगर आपका इस बैंक अकाउंट नंबर अवेलेबल है, क्योंकि देखिए ये स्टार है नहीं है इस पर, तो ये आप नहीं भी फिल करेंगे तो सबमिट हो जाएगा फॉर्म, ठीक है। बैंक अकाउंट नहीं है तो कोई बात नहीं, लेकिन जल्दी से आप खुलवा लें, क्योंकि at the time of admission आपको ज़रूरत पड़ेगी। अगर नहीं है तो फिलहाल के लिए कोई बात नहीं, फॉर्म आपका सबमिट हो जाएगा। ये बैंक डिटेल है सारी।
इसमें select nearest school to residents, जो आपके रेसिडेंस के जो नियरेस्ट स्कूल होगा इसमें ऑप्शन आएगा, तीन स्कूल का ऑप्शन मांगेगा, वहाँ आपको भरना पड़ेगा। और डॉक्यूमेंट टू बी सबमिटेड, ये हमारा देखिए एड्रेस प्रूफ में है, इसमें देख लीजिए। इसमें से आपके पास जो अवेलेबल हो इस बात का जो ध्यान रखें वही भरें। जैसे बीपीएल राशन कार्ड हो, कोई सा भी राशन कार्ड हो, ठीक है। और इसमें राशन कार्ड में पेरेंट्स का नाम और बच्चे का नाम भी होना ज़रूरी है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट अगर पेरेंट्स या बच्चे के नाम से हो तो वो भी वैलिड होगा। वोटर आईडी हो पेरेंट्स की, इसमें से कोई एक कागज़ होनी चाहिए, सभी होना ज़रूरी नहीं है, कोई भी एक। इलेक्ट्रिसिटी बिल हो, एम टी टेलीफोन बिल हो या वाटर बिल हो, नेम ऑफ पेरेंट्स होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। कुछ लोग कंफ्यूज होते हैं कि हमारे मकान मालिक के नाम का है या किसी अन्य रिश्तेदार का है, तो वैलिड नहीं होगा, पेरेंट्स के नाम से होना चाहिए। आधार नंबर ऑफ पेरेंट्स, हाँ अगर आपके पास आधार कार्ड है फादर मदर का या स्टूडेंट का जिसमें आपने वही एड्रेस भरा है जो आधार पे है तो वो भी वैलिड माना जाएगा। अधिकतर लोग आधार ही शो करते हैं, वो माना जाता है। पासपोर्ट नेम, पासपोर्ट अगर बना हुआ है तो वो डाल सकते हैं आप, वो भी माना जाएगा। बैंक पासबुक अगर हो पेरेंट्स के नाम से या बच्चे के नाम से, उस पर उसे भी एज ए एड्रेस प्रूफ माना जाता है। या ड्राइविंग लाइसेंस पेरेंट्स के नाम से, फादर मदर किसी के नाम पे ड्राइविंग लाइसेंस हो तो वो वैलिड होगा। तो ये हमारे एड्रेस प्रूफ वाली चीज़ें हैं, इस बात का ध्यान रखें। और है from the where pass previous class during 2022-23, तो इसमें देखिए जो यानी कि जो अभी आपकी प्रीवियसली यानी फिफ्थ क्लास हुई उसको आपने कहाँ से पास करी है, तो recognise unaided school of director education, recognise unaided of municipal corporation, government school aided, government aided school, other unrecognised school, pass previous class during the year, study at home. तो अगर अधिकतर बच्चे क्या है non Plan Admission है, यानी बच्चे कहीं और पढ़ते थे या किसी अन्य स्टेट में पढ़ते थे या घर पे ही रहे, कहीं गए नहीं, तो आप ये स्टडी एट होम कर सकते हैं या other recognise school outside the Delhi, तो ये फिर आप ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। तो अगर आपको समझ नहीं आता तो स्टडी एट होम कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बेसिकली Non Plan Admission उन्हीं बच्चों के लिए है जो अभी तक किसी कारण स्कूल में दाखिला नहीं, नहीं ले पाए हों और वो पढ़ना चाहते हैं, तो उनके लिए है। फिर आप इसका नेक्स्ट करेंगे तो आपका फ़ोन फॉर्म सबमिट हो जाएगा और आपके पास एक रजिस्ट्रेशन नंबर आ जाएगा। तो ये बहुत ही ईजी प्रोसेस है। अगर आपको फिर भी कोई परेशानी आती है तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में आके पूछ सकते हैं, आपकी पूरी सहायता की जाएगी। धन्यवाद।